आउदोगी करण का युग नामक सिर्षक के तीसरे बिंदु उपनिवेशों में आउदोगी करण का अध्यायन आज का मुख्य बिशय है इस पाठ में हम लोग आउदोगी करण का उपनिवेशों पर क्या प्रभाव पड़ा इसके बारे में पढ़ेंगे अपनिवेशों का जो संदर्व है वह अपने देश से लिया गया है अर्थात भारत में अपनिवेशन अपनिवेशी करण का क्या प्रभाव पड़ा इसके संबन्ध में आज हम लोग विशेश रूप से जानेंगे अउदोगी करण से पहले अंतराष्टिये कपड़ा बाजार में भारतिये रेशमी रम्शूती बस्त्रों का दबदबा था भारत में महिन किस्म के रेशों वाले कपास का उत्पादन होता था तथा इससे उच्च कोटी के सूती बस्त बनते थे हम लोगों ने पिछले कक्छाओं में पढ़ा है कि बस्त्र उत्पादन में और निर्यात में भारत दुनिया में शर्वत्तम था आर्मेनियन और फार्सी सौदागर यहां के बने महीन कपड़ों को अपने यहां ले जाते थे सूरत बंदरगाह मचली पत्नम होगली बंदरगाह के माधियम से यहां से बस्त पश्चमी एसिया तथा दक्षिल पुर्वी एसिया के देशों को निर्यात होते थे निर्यात ब्यापार में बहुत सारे भारतिय ब्यापारी और बैंकर सक्रिय थे भारतिय सौदागर बुनकरों को पेशगी देकर यानि कुछे पैसा एडवांस देकर उनको जिसको ब्याना भी कह सकते हैं बस्त्र तयार कराते थे तथा निर्यात व्यापारियों को बेच देते थे सत्रह सो पचास के दसक तक भारतिय सौधागरों के नियंत्रन वाला यह नेट वर्क तूटने लगा ध्यान दिजिएगा सत्रह सो पचास का दसक एक ऐसा दसक था जो भारत को उपनिवेश बनाया सत्रह सो संतावन में प्लासी का जुद्ध हुआ था हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा है पहले और फिर सत्रह सो चौशट में बक्सर का जुद्ध हुआ था जिसके बाद ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता की अस्थापना भारतिये उप महादीप या भारत में हो गया था इसका मुख्य कारण इरोपिये कंपनियों की बढ़ती ताकत थी जैसे जैसे भारत गुलाम होता गया इस्ट इंडिया कंपनी के ब्यापारियों का प्रभाव बढ़ता गया प्राचीन बंदरगाह सूरत और हुगली कम जोर पर गया बंबई जो अभी मुंबई है और कलकत्ता जो कोलकता की नाम से भी जाना जाता है का महत्व बढ़ गया इसका मुख्य कारण ये था कि सूरत और हुगली बंदरगाह जो थे वह प्राचीन बंदरगाह थे और सूरत में पहले जो ब्यापार वहां से विदेशों के लिए होता था अब अंग्रेजों के द्वारा मुंबई और कलकता पर अधिकार करने के बाद अंग्रेजों ने निर्यात ब्यापार को वहां से अस्थानान तृत कर दिया इस प्रकार इस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता की अस्थापना होने के बाद भाहरतिये कपड़े का युग समाप्थ होने ज़ा बहुत सारे पुराने ब्यापारिक घराने धह चुके थे जो बचे रहना चाहते थे उन्हें इरूकिये ब्यापारियों या ब्यापारिक कम्पनी के साथ काम करने के अलावा और कोई चारा नहीं था इस प्रकार अपनुविशी करन ने भारत में जो प्राचीन उद्योग थे उसको समाप्त कर दिया ओदोगी करन ने अपनुविशी करन को जन्म दिया और अपनुविशी करन ने भारत के परमप्रागत उद्योग को समाप्त कर दिया तो आज ये के बिंदू में इतना ही आप लोगों के लिए ग्रीह कारज रहेगा और दोगी करन का भारत पर क्या प्रभाव बड़ा धन्यवाद